बिस्मिल्हियर्मान इलहीम, अल्हेख अल्हेकोरे स्टुट्स कैसे हैं हमारा आज को दिलेक्ट्टर है हमारी प्रेक्टिस श्रीज्ड जो के हमारे उन्मेजिन्स लॉप को एक टू के स्टुटेंट्स आप सब लोगों के लिए एक चोटा सा केस बैसे कि इसका जो मक्सद है कि आपको ला भी सिखाए जाए और उसकी प्रैक्टिकल एप्लिकेबिलिटी भी सिखाए जाए कि ला को प्रैक्टिस के अंदर इंप्लिमंट कैसे किया जाता है हमकानून पढ़तों लेते हैं अगर उसकी इम्प्लिमंटेशन और एक्लिकेशन का पता ना हो तो चानून पढ़ने का फाएदा भी नहीं है आज बिसेकली हम डबल जियोपरडी के जो कंसेप्ट है उसकी अप्लिकेशन लेखेंगे कि पाकिस्तान के किस कानून में क्या प्रोविजन है और अदालतों में इस कंसेप्ट को अप्लाई किस तरह किया जाए जाए है कुछ चीज़े ऐसी जो as being student आपने याद करनी है वो कौन सी वो लिखने वो हर शक्स को याद करनी जाए इसमें आप लोगों ने चार प्रोविजन से याद करनी है जिसमें से तीन का हवाला आज दिया जाएगा चौक्ती सिर्फ आपके knowledge के लिए तर पहनी प्रोविजन है article 13 of constitution of Pakistan मिल्स अगर आप से तुम पूछे जी बताएंगी यह जो डवल जू परडिक का concept है यह हमारे आइन और कानून में कहां में लिखा है तो आपका जवाब होगा कि जिलाब सबसे पहली प्रोविजन आर्टिकल 13 है और किसकी है constitution of Pakistan की उसके बाद second इसमें कौन सी है section 403 code of criminal procedure जो आज हम apply करने जा रहे है basic principle 403 का है डबल जू परड़ी का तीसरा इसका provision section 26 general clauses act directly इसके साथ fourth option link नहीं है लेकिन है वो भी उसको कहते हैं rest judicata section 11 code of civil procedure यह rest judicata डबल जू परड़ी एक ही चीज़ है फरक यह है कि एक general principle of law कहता है कि किसी भी शक्स को एक जुर्म की दो बार सजा नहीं हो सकता यह किसी भी शक्स के खिलाफ कोई civil मुगदमा दो बार नहीं किया जा सकता आज हम civil मुगदमे को साइड पर लखते जब हम civil court में जाएंगे हम rest judicata का मुगदमा वहां पर करेंगे आज हम double duty के हवाले से जबते हैं एक basic point जो आप सब लोगों को बिल्कुल clear होना चाहिए कि कोई भी आप से पूछे जोब तक clear हो चुका होना चाहिए अगर नहीं है तो आज clear कर ले मैं कल पर सूजब भी अब कोई भी बंदा है कि मैं से चीज़ पूछूना आप से मैं एक होगाए डबल जोपरड़ी क्या है डबल जोपरड़ी क्या है तो जवाब क्या है कि ज copy किसी भी शखोको एक ही मुकदमे में दो बार सजा नहीं होसकी यह इसको मजई रसान करें कि किसी भी शख़ पर एक जुर्म के बारे में दो बार मुकदमा नहीं चलाया जा सकता परसन वंस एक्विटेड आर कन्विक्टेड कैनाट बी ट्राइड अगें फार दे सेम अफेंस लफ्ज जो उसके मैंने ट्राइड एक निया लफ्ज होगा हमने ट्राइड रहे एरियन पड़ा होगा यहां पर ट्राइड का मतलब क्या है क्रिमिनल मुकदमा चलाने के अमल को ट्राइड कहते है और कनाट बी ट्राइड अगें का मतलब है उस पर दुबारा मुकदमा नहीं चलाया जास मिसाल के तोलब आप किसी शक्स के खलाब मुकदमा करते है वो उस मुकदमे में या तो कन्विक्ट होता है कन्विक्ट का मतलब उसको सिजा हो जाती है या वो एक्विक्ट होता है एक्विक्ट का मतलब वो क्या हो जाता है बरी अगर आपको कोई इतराज है तो ऐसी सुरत में आप अपील कर सकते हैं आप क्या कर सकते हैं अपीर आप रिविजन कर सकते हैं आप ये नहीं कह सकते कि मैं इस जज के मुकदमे को नहीं माँता हूँ मैं तो क्या करूँगा बशीर लाटू को ले मुकदमा मैंने समय है है हो सकता कर नहीं हो सकता आएसा कس बंदा कर सकता के नहीं कर सकता कानून कहता के नहीं, ये नहीं हो सकता जब किसी शख्स को एक मुकदमे से बरी कर दिया है या उसको सजा दे दी जाए तो उसके खिलाफ भॉरामपदा नहीं को सकता प्रोविजन्स कौन सी है, सब लोगों की आवाज आनी चाहिए, Constitution का कौन सा Article है, Article 13, और Code of Criminal Procedure का कौन सा Section है, और Code of Criminal Procedure का कौन सा Section है, General Clauses Act का कौन सा Section, General Clauses Act का 26, General Clauses Act Section 26, और तीनों क्या बात करते हैं, एक, कौन सी बात, डबल ज्यूपरडी, डबल ज्यूपरडी, नो परसन शेल बी कनविक्टड़ ट्वाइस पॉर्ड़ सेम अफेंस, एक ही जुरम की किसी शक्स को दो बार सजा नहीं हो सकती, इस एक लिए यह होगा हमारा बेसिक कंसेप्ट, अब आज हम इसकी अप्लिकेशन इन दे कोर्स उसको पढ़ने जा रहे हैं, कि जहां पर आप पेटा अपने का अगलने कि जिस सिस्का में नाम देता है जाओं यह बल्कि आप अपना तारफ खुद करवाते हैं तक सब लोग किन और जो हमारे सुड़न्स हैं उनके तवस्त से यह एक हमने जुस्तरी शुरी पाकिस्दान में पहली बार ऐसा हुआ है कि एक कंसेप्ट था कि जिनाब ला अलग है थियूरी अलग है प्रेक्टिस अलग है एक बड़ा कॉमन सा कंसेप्ट जो आपको डिफरंट जगह पर ही बताया जाता है कि थियूरी और प्रेक्टिस का कोई मामला आपस में नहीं है लहाद आप अलल पी तो तरह अपना टाइम हो जाएंगी तो आज हम हमारे जो बच्चे जो हमारे साथ इसमें शामिल हैं हम हर वीक में एक नया इशू लेकर आएंगे इस वीक में हमारा इशू डबल जी उपर डी उसके हवाले से एक हम कंसेप्ट कलियर करवाना चाहते हैं F.I.R. और कंप्लेंट का वो तुमाम लोग स्टुडेंट्स हैं तो अपने घर में यागर आप कॉलेजेस के अंदर हैं यहां पर नहीं आ सकते तो अपने कॉलेजेस में आप खुछ अपने मूट कोट मूट कोट नहीं तो किसी भी जग़ा पर आमने सामने खड़े ओकर क्रास आर्ग्यूमेंट करें और इस स्टुडेस दो चीजें हैं सेक्शन 200 आपका कोड अफ क्रिम्र प्रोसीजर प्राइवेट कंप्लेंट इस्तखाजा की जूरत में और सेक्शन 403 डबल जीव परडी की अप्लिकेशन यह हमारी प्रोविजन्स हैं वन वैबन आप लोग शाजेप अपना आरफ कर आएं कैमरे असलाम लेकुम मैं नाम इस मौमद शेबास आइम अस्टूटर्ट ऑपर टू असलाम लेकुम मैं नाम इस हाफिस मौमद आसिफ आइम इस्टूटर्ट ऑफ ललपी पार टू इन एजेंस ना करने चाहिए जी पताये मकील सब क्या आपने आपका जनाब मौकला मसमाद जरीना बीबी मकतूल अलि नवास की बेवा और इसके दो बचों की माँ है जिनकी उमर आठ और प्वाई साल है जनाब मुर्खा एक एक दोजर बाइस को कम्प्लेनिट जनीना भीबी के खामे को कलमा चोप पर इल्जाम एहलियान शाजेख और जिशान ने कतल कर दिया जिस पर एक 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 दोजर बाइस को थाना नसीराबाद में मक्तूल के सुतेले भाई हसन की मुद्रियत में दर्चुई मक्तूल के भाई हसन ने साइला को यकीन दिलाया कि वो मुझ्जमान को करार वाकी सदा दिल्वाने में कोई कसर नहीं चोड़ेगा लेकिन अरसे बाद कम्प्लेनेट को मालूम हुआ के मुसमी हसन मुझ्जमान के साथ बास करके सुला सभाई की कोशिश कर रहा है जिस पर मुझ्खा एक बारां दोजर तईस को कम्प्लेनेट ने ट्राइट कोट में दर्खास गुजारी की के इसको बुर्सा की फैरिस में शामिल दिया जए लेकिन इस पर किसी भी किसम के फैसले के बज़ाए मुझ्जमान को सुला की बन्याद पर जमान पर रहा कर दिया गया जनाबे आली कम्प्लेनेट मक्तूला की बीवी और इसके बच्चों की माँ और तर्जीही वली है लहाज़ा F.I.R. से मायूस होकर इस तगासा दायर किया ताके मक्तूल के कातलों को करार वाकी सदा दिलवाई है अब मेरे फाजल वकील साथ इस हवाले से एक जैजमेट पेश करेंगे झादिख एक जैजमेट प्रीच्च्च प्रीच्च प्रीच्च। बंखे फोलीस और गटेंक रिजस्टर अगेंगेंट तक रूपर इंवेंट रिजस्टेश्यर को किना रसा हो चुक है। दो साल अचें। और आप आज कम प्रिंद करते हैं। जनाब, मेरी मौकला एक अंपड़ और गेरोली खत्मून है, वो इन परसीजर से नावाकिफ है, जिस वज़ा से मुकदमा दर्श कुछ वह नाए जज्जमेंट पेश करते हैं, कि अगर क्या आप दो सार बात को कम्प्लेइन कर सकते हैं, कोई लिमिट्रिशिन वगयरा कोई ल जुझमेंट, वेह जुझमेंट पेश करें हाँ, जैसाथ मैं आपको इस समाले से एक जुझमेंट पेश करता है, छलों कि अगर्टिंक टू था जज़मेंट, 210-S-C-M-R-1816, लिमिटेशन नो लिमिटेशन इस प्रिस्क्राइब इन क्रिमिनल को रिसीडिंग जनाब मेरे फाजिल दोस्त ने बड़े ही अच्छे अंदाज में एक पहले से डिसाइड़ केस को हकाई को चुपाते होई अदा के उसों में पेश किया है इसक्राइब सब्सक्राइब राला करें ज kijken है तो मृण नो बड़े करें मथ्या न रौत हैं की उत्यूप उप्राइब उन लचका है?ंदा करें था इस सप्सक्राइब हम मुकदम के समय रहता है marks जया साथ के मीरे ऐचिर्ष somehow की लिए को बताया कर दो बड़ी हो चुके हैं और के आप के विकारें के कार्यों वॉइक wykorावना की एकवेट बैसेलमन अभी है सर्थ 12-23 को ट्राइल को ट्राइल करें ये तो जनाब बरी हो चुके हैं आप लोग शहीद पुराने मेट्र कुलिटर इंट्री करें करें मार फिर देखें इसको बता हैं ना वाप नो बता है सर मुझमान मुकदमे कदल से बरी हो चुके हैं एक फ्रेश ट्राइल को आइन और कनून के खिलाफ होगा और अदालत हुदूर के कीश के वक्त का जिया होगा जहां तक बात दर्खास की तो फैसला मभूज होने के बाद आई टीवी थी एक 12-23 को ट्राइल कोट का फैसला आना था उसी तिरिये दर्खास बुलाइडी वीड थी जनवेवाला मेरे मौजिल दोस्त इस हावाले से कुछ गज्मेंट्स अदालत हुदूर में प्रीश करना चाहते हैं जट्साव ये जट्मेंट मुलाइजा पर माइं एक 12-1997 MLT 1692 Section 403 CRPC contemplates a situation where a person once has been tried code of competent jurisdiction and equated by such by such cannot be tried again for some offences not for any other offences based on same facts same facts जनाब Classes Act Section 26 के तहट ये बाद बिल्कुल वाज़ है कि कोई भी शक्रमिट और एक्विक्ट होने के बाद जिसके इस पर दुबारत राई नहीं हो सकता PLD 1982 FSC 265 Accused Equated to Giving Benefit of Doubt cannot be prosecuted again. Thank you. जनाब ये बाद बिल्कुल वाज़ है कि ये इस तगासा नकाबले समात है लेहादा मैं अदाल्ते हमनूर में दर्खास करता हूँ कि इसको खारिश फर्माया जाए जिसकी पी तो Already Decided Matter है तो Decided Matter पर जाए प्रेश कर रहे कैसे लेकर आ गया है ये तो 403 CRPC आप देखें वह तो Already Acuit हो चुके है तो आपने आपको आपको अप्डेट करें तो आपको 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 करें एक ये तो आपको Considiment Effect करहें तो आपको करहा है जैसा मेरी मुकला अनपढ़ है और उसे इन फिर्सीजर का पता नहीं है और उसके साथ जालसादी हुई है मक्तूल के भाई हसनु आज भी तो आप मुकदमा पेश कर रहे हैं तो मतलब यह है कि अगर वो आज आ गए है तो पहले भी आ सकते थे तो क्या आपको अपकी क्लाइंट ने बताया था कि वो एक्विट हो चुक हैं जैसाअब मेरे क्लाइंट को भी यह नहीं पटा था कि वोग्याँ है यहां पर उड़िकाशया है जब कोई झायरे ज़ह उन्याप एक रापुर्णी दर ज़ए पहर एक रिमिटार्च पन अपatures इंप्रॉपर हुआ है और उसमें जो उसके लीगल हियर से हमको इंप्लेट नहीं किया गया करिमनल केस करने के लिए हमारे परेंज दो थरीक होते हैं एक क्या होता है एक आपका एफ़ई आर और एक होता है कंप्लेंट की मुझूद्गी में कंप्लेंट लॉज हो सकती है कोई इसके अंदर लीगल बार नहीं है लेकिन अगर एक बार केस डिसाइड हो चुका हो तो उस केस पर फ्रिश केस नहीं हो सकता जिस तरह यह कह रहे थे केस पेंडिंग है तो ऐसी सुरत में डेफिनिट्ली कंप्लेंट बनती थी तो केस डिसाइड हो चुका है तो डिसाइड होने की वज़ा से अब उसके हवाले से क्या है कि आप अगर कोई भी ऐसा मुकतमा करेंगे तो वो कभी भी मेंटेनेबल नहीं होगा ऐसी कंप्लेंट की फेट इसको डिसमस किया जाना सेक्शिट 203 में यही है आप आप अपील में जाएंगे वहां से केस को रिमांड करवाएंगे और फिर अबर डियूरिंग ट्राइल आप उससे सैटिस्वाइड ना हो तो फिर कंप्ल हमारे कुछ स्टूरंट्स ने दी थी अगर हम उसको इस सेंस में कंपेर करें कि कल उनके पास सरफ 15 मिनट टाइम तो भी एक बहुत अची एफट थी और अगर हम इस एक दिन के टाइम के हवाले से आज की इनकी एफट देखें बिटा आपने एक लफ़ इसमें बोला था इल इल्जाम-अलेहन यह का होता है यह उसकी जमाद होती है तो इसकी होती है के अफ़ाश साथ साथ पोंकि सुनेंगे बोलेंगे तो ही हम सीखेंगे इसमें कुछ नहीं है अगर कोई ऐसा लफ़ गलत भी उता है कि कल देखे हैं तो कुछ लोग जोग कहरे थे लिए रेधे लि वेल्खम आजाए जिनाब, हम आपकी प्रोफेशनल्स और अपेरंस हैं, वो पूरे पाकिस्तान में सब तक पहुंचा देगे ताकि वो लोग भी आपकी प्रोफेशनल्स और अपेरंस को देखें, अगर मैं इन बच्चों को अपने साथ कंपेर करूँ, मैं मैं सब्सक्राइब करियर, तो यह मुझे हजार बोना बेतर है, मैं आज यह अंदर रिकार्ट कहता हूँ, जब पहले अपने ही केस्मे में पेश हुआ था, उसलिए मैंने इतनी सी बात करनी थी, कि आज वकील साब नहीं आ सकते, तो मेरे गले में मेरी आवाज अटक गई और उनने मुझे पानी भी पिलाया था, और आखर पर उन्होंने कहा था, कि आप यह कहना चाहते हैं तो मैं नहीं भरी आख को साथ आ रहा, तो यह अगर यहां पर कुछ ऐसा होता है, तो इसका हर्गिस यह मतलब नहीं है, कि आप तो उसको अपने लिए नेगटिव ले, इसको कमेंट्स को नेगटिव में, बलकि अगर तो कि हम करते हैं, आप उसके कमेंट्स देखते हैं, तो आप उसके रिपलाय में लिखे हैं कि जनाब वेलकम, अगर किसी को लगता है कि इससे बेहतर कुछ कर सकता है, तो अच्छी बात है, आएं और हम आपके जरीये से अगर ने बच्छों के जरीये से पूरे पाकिसान में बैठी हो तुमाम लोग जो ऐसी अवेल नहीं कर सकते उनको ये समझाना एक प्रेक्टिस इस नेम आफ थी तुरी, यूकि अलग चीज़े नहीं है, यह चो चोड़ने कि थी तुरी अलग है और प्रेक्टिस अलग है, आज की जो एफिर्ट थी इन बच्छों की वह बहुत अच्छी एफिर्ट थी, मेरे ख्याल में, आज की बाद मुझे ना कहना पड़े, ऐसी अगर कोई किसी की परफॉर्मिस हो, तो आपको क्लैप और एक ऐसी क्लैप जो पूरे पार्टिस्तान तक को नहीं है, अगर आज क केस में थोड़ा सा ट्विस्ट जो मेरे नॉलज़ में नहीं था बट उसको बड़े अच्छे तरीके से इन लोगों ने भाया कि कल एक हम इसको बड़ी पर ही लेकर चले थे, आज एक रहा का एक लवज उसमें एड़ करने, एक लवज से पूरा केस, उसका सिनेरियो क्या हो आप लिखी हुए चीज़ों से ज्यादा खुद से, हाँ अगर आप खुद से लिखकर आया हैं तो यह तो कोई मिया, ज्याद तो करके आए नहीं सकता, तो इसलिए हम थोड़ा सा आइस्ता हैसा आप लोगों के लेकर चलना है कि इस बेड़ नहीं है, जब आ पार्ट 3 में आप लिखकर आएगा तो फिर हम चले जाएंगे एफमस की कि हमने हर सेक्षिन को डीपली पढ़ना होगा, बट जब वो टाइम आएगा ना तो हमारे पस टाइम ही कोई नहीं होगा, सब्जेक्स बढ़ चुके होंगे और वो six month का period, code of criminal procedure, code of civil procedure, कानोन इशारत order वो नहीं सम समय जानी चाहिए, आप सब लोगों किया section 200 CRPC समय जा चुक है? सब को आया है, अश्वाग क्या है section 200 CRPC? 200 CRPC में पॉर्शन बटा है, वो आप जो बता रहे हो 400 CRPC, क्या है 200 CRPC कोई अदाज़ा है, क्या है 200 CRPC कोई अदाज़ा है, क्यों बच्छा जो बताना चाहिए, कुछ से 200 CRPC क्या है? वो फिर्शन के अदाज़ा क्या है, इस तागासा क्मप्लें्ट कोई दायर क्या जखैंuzर है, जो आप यो मुःट्न के अजलगा सबसे हमेरे क्या चाहिए क्या मुःट्पलेंट Grace को है करता है आगे Quote of Session को, Quote of Session इस तरगासर को सुनता है और उससे पहले आप ने जो इसको डिफेंड किया, वो किसकी पुरियाद पर किया डबल जियू परडी सेक्शन चार सो डील और डबल जियू परडी के प्रिंसिपल के बैक पर जो में प्रिंसिपल इस सारे सिल्सले को ग गदमा नहीं चलाया जा सकता तो बारा उसको सजा नहीं दी जा सकती इस में से अगर आप लोग कोशिशन पूछने चाहते हो तो थोड़ सा आगया कि माइक पर पुछिए लगर कोशिशन आपके जहन में है तो आप माइक पर पूछ सकते हैं अगर ऑन लाइम में किसी के जह अगर आप लोगो को याद हो वहाले से किया था कि जहां पर FIR के दर्ज नहीं हो जए थी तो FIR के दर्ज करवाने के लिए हमने 22 A 22 B की कारवाई करवाई करवाई आज हमने सेक्ष्ण 200 की कारवाई कर रही हैं यह आइस ता रिपायल के तरफ भी जाएंगे जहां पर evidence record किया जहांपे फैनल आर्गिमेंट्स होने हैं जहांपे एक स्टेप वाइज ने तमाम चीजों को लेकर चलेंगे लेकिन अब यह सबसे बड़ी हमारी लगने होगी कि अगर आप सेक्शन 13, 200, 4, 03 और सेक्शन 26 आपको यह सेक्शन याद बोल जाएं लेकिन इसका सबसे अच्छा दिका यह होगा कि आप एक वच को कानून से पढ़ लें अर्दू में इंग्लिश में यह तमाम उस अवेलेबल हैं अर्दू की बुक वो क्रिमिनल वेजरेक्ट अवेलेबल है आप इंग्लिश क्या करें और अगर आप लोगों में इसकी आफोर्ड कर सकता है अगर अगर किताब लेनी पड़े तो कुछ भी वो नुकसान में नहीं है अगर वो ऐसा करें तो इसमें बजाएसके कि आप महंगे वाले बेरेक्स की तरफ से ले जाएं पंजाब बार कॉंसल आठारा सो यह दो हजार में आपको एक किताब दे देती है तो यह आपके सारी जंदगीा अपके साथ चलना है यह ज़ना है यह नहीं चेस का एभई धरियrip करें केस हाइलाइट करें नेक्स टाइम आप लोगों के लिए या होगी असानी आप व्र फस्र टे, अबने लिए शीवल में डिर ताके आना जाना वो मसला ना हो लेकिन जब तक आप उट से नहीं पढ़ेंगे कोईस्टन्स रेस नहीं करेंगे इन चीज़ों की आपको समझ नहीं रहेंगी कल तक के लिए लाह आफ़स दिन आपकल सेम सेशन हमारे दो नहीं सुरूं सोंगे उसकर प्रिजन करेंगे और पर नहीं सेशन किसा तामारे